हाई गाईस आज हम NPCI के बारे में बात करेंगे यह पार्ट टू है तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला है नाच नाशनल आटोमेडिट क्लेरिंग हाउस आज काल किसी को भी आप पेमेंट करने के लिए आप UPI, NEFT, RTGS, IMPS यह सब यूज कर सकते हैं यह पेमेंट के लिए आप आप अनलाइन आप के खा सकते हैं जैसे फीम, गूगल पे, पेटीम, फोन पे यह तो जिनरली वन टाइम पेमेंट होता है तो अगर आप किसी को रेगुलर्ली आमाउंट देना चाहते हैं जैसे EMI, SIP के पेमेंट, इंस्यूनस के प्रेमियम, मूचल फंड के इंवेस्टमेंट जो आपके रेगुलर्ली फिक्स होता है वह सबब नाच के मादम से कर सकते हैं, आप बैंक में जाके अपना नाच का फॉर्म फिलफ कर सकता है, नाच का प्रोसेस सिंपल है, एक फॉर्म से मिलेगा, उसको फिलफ करना पड़ेगा, दस दिन में अंदर आपको अप्रूबल मिल जाएगा और इस समय में तो इनाच भी आ गया है, जो पूरा डिजिटल प्रोसेस है, जो आपकी पैन कार्ट और आधार से लिंग होने के बाद, विजिन 48 आउर्स में सब कुछ कम्पीट हो जाता है, इनपी से पूरा नाच सिस्टम को समाल दिया, इसके बाद आता है नाचनल इलेक् तोल कलेक्शन, तो बिसिकली टोल प्लाजा में किसी दूसरे जगा में जाने के लिए आपको टैक्स पे करना होता है, फिसिकली करना पड़ता है, बट अभी के समय में फास्टेक डिवाइस जो आपकी बैंक अकाउंट से कनेक्ट होती है, किसी भी ऑनलाइन वालेट के थू यह फास्टेक डिवाइस आप अपनी गारी की वींड क्लास में लगा सकते है, फास्टेक बश्राइपको कुछ इनफर्मेशन देने पर एगेगे जैसे आपका आईडी, आरसी की फोटो, गारी की इनफ़र्मेशन, यह शब देने के बाद ही आपको गारी मिल जाएगा, और यह सब फिलप करने के बाद आपको पेटीम से एक मेल आएगा मेल में आपको तुरह से कोड दिया जाएगा अगर वो कोड आप दे देंगे तो डिलिविडी हो जाएगा आपका और कुछ दूनों में दो तीन दूनों में आपका यह आवी जाएगा तो सिंपल से कार्ट टाइ मसीन की तो आगे के समय में क्या होता था अगर आपका ΚाणDid Bank of India में होता था तो आप पैसा निकालने के लिए Bank of India केले में जाते थे किसी दूसरे bank के में में आप युक्क डिविशन नहीं कर सकते थे साहित्रीज बैंक के सुभीदा में आ गए और एक बड़ा से निठक हो गया अब आपका अकाउन किसी भी बैंक में होना क्यों सभी एटीम से पैसा निकाल सकते हैं और एक बात बोलना चाता हो यह जो आईडी आर्बीटी ने है वह इनफेस को बेज दिया था इनफिशाय को अ ट्रांजेक्शन करेंगे तो इस ट्रांजेक्शन के आपकी फी लगती है और यह वीजा और मास्टर काट बाहर की कंपनी है तो वरिफिकेशन के लिए आपका पैसा गुमा फिरका फिर इंडिया में आता है तो इनफिशाय ने एक कार्ड बनाया जो रुपे कार्ड नाम से कर दिया इससे पेमिन करने से जो आपकी ट्रांजेक्शन फी लगेगा वो वीजा और मस्टर काट से कम लगेगा आपका पैसे इंडिया में रहता है मोजी जी के जंदन योजना के शमय सब को रुपे कर दिये गए थे रुपे कार्ड सब बैंक के सब टायड अब भी कर चु उनिफाइड पेमिन इंटरफेस तो यूपी के साथ जित आप सब तरह के पेमिन कर सकते हैं किसी दूसरी इंशन को भी पैसे सेंड कर सकता है यूपी एइए एक इंटर बैंक अकाउंट मनी ट्रांसफर सिस्टम है आपका जो मनी है वह इंस्टान ट्रांसफर हो जाता है पीबीडि में आपका सब डे डास थोता है अब किसी को भी बैस निट और रिसीब कर सकते हैं रिट्एक कर सकते हैं लिमिट है 0000000 पर दे है और इसके जो टांजेक्सिं पी है ओव पचास पैसे है रख 10 पर days prior आप पैसे कर सकते हैं इसके बाद आता है एक यूनिक नंबर स्टार नाइन नाइन हैज यूसेजडी यह भी और एक तरीका है पैसा भीजने के लिए जो इनपीसे ने बनाया है इस नंबर को आप जिसकी भी फोन से डायल करेंगे तो इसके बाद कुछ इंफरमेशन के बाद ही कुछ इंफरमेशन मान लिजी आप इंडिया के जहाँ पर भी होना क्यों आज पास में जिस टावर से आपको नेट्रोक मिलता है वो मान लिजी वोड़ाफोन या टेलब आइडिया का हो तो इन पीसे ने क्या गया उन टावर में यूसेजडी गेट फिक्स किया है उससे क्या होगा अब जब भ बस इतना चले धन्यवाद